हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी spicy bread toast और घर के बहुत ही कम सामान से बन के ये तैयार हो जाता है और पाँच मिनट में बनने वाली ये रेसिपी है। तो चलो शुरू करते हैं आज का वीडियो, बनाते हैं spicy bread toast. टोस्ट बनाने के लिए हमें चाहिए एक कप हमने बेसन लिया है। अब इसमें हम कटी हुई बारीक सब्जियाँ डाल देंगे। इसमें हमने एक कटा हुआ बारीक प्याज डाला है, आधी कटी हुई शिमला मिर्च डाली है, आधी कटी हुई गाजर डाली है, एक हरी मिर्च डाली है। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। हरा धनिया डालेंगे। अब इसमें मसाले ऐड कर देंगे। आधे चम्मच इसमें हम नमक डालेंगे, आधे चम्मच इसमें धनिया पाउडर डालेंगे, आधे चम्मच इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, आधे चम्मच इसमें हल्दी डालेंगे और आधी चम्मच इसमें दरदरा पिसा हुआ हम धनिया डाल देंगे। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसे थोड़ा पानी डालकर हमें एक बैटर तैयार करना है। पानी हमें थोड़ा थोड़ा डालकर इसे अच्छे से मिक्स करना है। बेसन के बैटर को हमें ना ही ज़्यादा पतला करना है और ना ही ज़्यादा हमें इसे गाढ़ा करना है। जैसे हम बेसन का चीला बनाते हैं, उसका बैटर तैयार करते हैं, बिल्कुल वैसे ही हमें उतना ही थिक हमें ये बैटर चाहिए। और देखिए इसे अच्छे से हमें मिक्स करना है थोड़ा थोड़ा पानी डालकर, और इसको लगातार हम इस तरह से चलाते रहेंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना रह जाए। और ये देखिए हमारा जो बैटर है वो अच्छे से बनके तैयार हो गया है और इतना ही गाढ़ा हमें ये चाहिए, इसे ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। अब हम तीन चार ब्रेड लेंगे। ब्रेड के ऊपर जो हमने ये घोल तैयार किया है उसको हमें लगाना है। एक ब्रेड लेंगे, उस पर हमें ये बैटर लगाना है और देखिए इस तरह से हमें इसे अच्छे से स्प्रेड कर देना है और कोई भी जगह खाली नहीं होनी चाहिए, एकदम अच्छे से इसको हम फिल कर देंगे। ब्रेड आप कोई भी ले सकते हैं, वाइट ब्रेड ले सकते हैं या ब्राउन ब्रेड। यहाँ मैंने ब्राउन ब्रेड ली है क्योंकि ब्राउन ब्रेड ज़्यादा हेल्दी होती है और अब जो हमारा नाश्ता है ज़्यादा हेल्दी बनेगा, इसलिए मैंने यहाँ ब्राउन ब्रेड ली है। और ये देखिए हमारे यहाँ ब्रेड भी तैयार हो गई है। अब हम एक तवा लेंगे और उसमें हम ब्रश की हेल्प से हम जो ऑयल है उसको अच्छे से तवे पे ग्रीस कर लेंगे। अब जो ब्रेड का बेसन वाला हिस्सा है उसको हम तवे पे रखेंगे। अब ब्रेड का ऊपर का जो प्लेन वाला हिस्सा है उसमें भी हम बैटर को लगा देंगे। इसे भी अच्छे से लगाना है, इसे भी कोई भी कोना छूटना नहीं चाहिए। हमें बैटर की जो लेयर है एकदम पतली लगानी है, मोटी-मोटी नहीं लगानी है। लो टू मीडियम फ्लेम पर हमें यह ब्रेड को पकाना है। और ये देखिए दूसरी साइड भी ब्रेड पे अच्छे से बेसन लग गया है। अब हम इसको एक डेढ़ मिनट के लिए ढक के रख देंगे ताकि जो ब्रेड पे हमारा बेसन लगा है वो दोनों साइड से पक जाए, क्योंकि जो बेसन होता है वो धीरे-धीरे ही पकता है। अब इसको हमने ढक के रख दिया है। अब एक डेढ़ मिनट हो गया है। अब इसको हम पलट देंगे। बीच बीच में इसको हम चेक भी करते रहेंगे अगर कच्चा है तो हम थोड़ा टाइम और ले लेंगे। इसको हम फिर से ढक देंगे ताकि दूसरी साइड से भी ये अच्छे से कुक हो जाए। और ये देखिए, एक डेढ़ मिनट हो गया है। अब इसको दूसरी साइड से भी चेक कर लेते हैं। ये देखिए, दूसरी साइड से भी अच्छे से पक गया है और इसमें डार्क गोल्डन कलर आ गया है। और ये दोनों साइड से अच्छे से हमारा कलर डार्क हो गया है। अब इसको हम निकाल लेंगे। ऐसे ही हम दूसरी ब्रेड लेंगे, उसमें भी हम बेसन लगाएँगे। अच्छे से इसको लगाना है। और ये देखिए, इस ब्रेड पे भी हमने अच्छे से बेसन का पेस्ट लगा लिया है। अब तवे को फिर से हम ऑयल से ग्रीस करेंगे और जो बेसन वाला हिस्सा है उसको हम इस तरह से तवे पर डाल देंगे। और दूसरी साइड से भी हम बेसन लगाएँगे, उसको भी अच्छे से लगाना है। और ये देखिए, अच्छे से बेसन लग गया है। अब इसको भी हम एक डेढ़ मिनट पर हम लो टू मीडियम फ्लेम पर कुक करेंगे ताकि दोनों साइड से अच्छे से कुक हो जाए। और एक डेढ़ मिनट हो गया है। अब हम इसको पलट देंगे। और देखिए, इस साइड से एकदम डार्क गोल्डन कलर आ गया है। और इसको भी हम एक डेढ़ मिनट के लिए दोबारा से ढक के रख देंगे। उसके बाद एक डेढ़ मिनट के लिए फिर हम खोल के देखेंगे। और देखिए, दोनों साइड से इसमें गोल्डन कलर आ गया है। और ये हमारे दोनों ब्रेड टोस्ट बनके एकदम रेडी है। ऐसे ही बचे हुए ब्रेड के टोस्ट हम बना लेंगे। और अब हम इसको सर्व करेंगे। और ये देखिए, एकदम पाँच मिनट में बनके हमारा नाश्ता तैयार है। तो आप बच्चों के टिफ़िन में भी इसको डाल सकते हैं। सुबह की चाय या शाम की चाय के साथ इसको खा सकते हैं। और झटपट से बन के ये नाश्ता तैयार हो जाता है। तो आप भी घर में एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। और बहुत ही कम सामान में और बिल्कुल कम तेल में बन के नाश्ता तैयार है और वो ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी है। तो आप भी घर में एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.